हेलो गाईस हमें अपने एसी के रिमोट को किस तरह से यूँज करें कि हमारा एसी कूलिंग भी अच्छी दे और पावर भी कम ले तो चलिए बात करते हैं कंपनी के बंदे से की वह किस तरह से हमें बताते हैं कि हमें कैसे रिमोट को यूज करना चाही है आव आप बता है यह मोट का बटर है उस पर नहीं कर रहे है यह आप बार-बार प्रेस करेंगे ड्राई पे चला यह फैण पे चला गया ऑटर पे है आपको चूल करना ओर यह माइनस प्लस आपका तंप्ट्रेचर घानी आप कटाइए बढ़ाई है यह हो गया फास्ट यह पास्ट कुलिंग के लिए है सूला पे जाके चालू कर दें यानिक टॉर्बो जैसे होता था वही सेम वही चीज है यह आपका वही है जो प्लक बनाएते हैं यानि कि आप लोड कम इसका अच्छा आप यह 24 पे कर दें ज्यादा आपको चलाना है और यह स्विंग जो चला है स्विंग को कंटिन्यू करिए यह आपकी इच्छा वगर कंटिन्यू करेंगे तो यहां भी कूलिंग रहेंगी उपर भी देगा यहां वी कंप्लीट नेची यह आप रणिंग पर रखी जैसे अभी रखा आपने यह टाइमर है ताइमर आपने दाला फिर इसको बढ़ाना है आदे घंटे एक घंटे डेड़ घंटे यानि चौबिस बारे घंटे चौबिस घंटे के लगता है वह आपको ज़रूरत नहीं पड़े ही फिर ऐसे अटाते जाएंगे अगर नहीं आठता है तो सीधा आप कर दीजिए पूरा यह जो है और यह फैन स्पीड अगर आपको कूलिंग नहीं चाहिए टंप्रेचर बढ़ाईएगा इस पीड ना कम करिएगा नहीं तो यहां आई जमने लगा पानी हो सकता यहां यह फैन स्पीड का मतलब यह फैन स्पीड आप जैसे यह हुआ एक आटो यह आप ज्यादा पूल लगी है अगर आपको नहीं लगता है तो दो पाइंट एक पाइंट कम कर सकते इसका है यह यह कि इसको यह प्रहता दो आप प्रब्लम आपको तो गाइस वीडियो पसंद आयो तो प्लीज एक लाइक कर दें नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले तो मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए ओम शांती और बाइ बाइ